हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय Shri Ram, welcome back my YouTube channel. दोस्तों मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मैं खड़ा हूँ हमारे खेत के पास में, गांव से जस्ट 2 किलोमीटर। तो दोस्तों आज मैं फिर आपको अपने खेत पे लेके आया हूँ, क्योंकि मौसम 2 दिन से बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। इस वजह से हम लोग घर से निकल नहीं पा रहे थे, लेकिन अभी बस थोड़ी देर में बारिश रुकी थी, तो मैंने सोचा आज खेत पे चला जाए और देखा जाए फसलों में कितना नुकसान हुआ है। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कल की डेट में बहुत हैवी rainfall हुई है सडनली, और ओले भी गिरे हैं, जिससे फसलों में काफ़ी नुकसान भी हुआ है और कहीं फ़ायदा भी हुआ है। तो ये हमारे गांव के लोग निकल रहे हैं, क्रिकेट खेल के जा रहे हैं। तो हाँ दोस्तों, मैं आपसे बात कर रहा था कि जो ये बिन मौसम बारिश हुई है, जिसे हमारे यहाँ रूरल एरिया में देहाती भाषा में मामट बोलते हैं, जो कभी भी आकस्मिक वर्षा मानी जाती है और कभी भी हो जाती है। तो इस वर्षा के काफ़ी नुकसान भी है और फ़ायदे भी हैं। तो फ़ायदा उनको है जिनकी ज़मीन सूखी है और जहाँ पर पानी की व्यवस्था नहीं है, तो फ़ायदा उस ज़मीन में, उस फसल में है जहाँ पर कुएं नहीं है, सिंचाई के साधन नहीं है, तो उससे उनको फ़ायदा हुआ है, क्योंकि उनके पास बारिश के पानी के अलावा कोई साधन नहीं था फसल के लिए, तो उन लोगों को फ़ायदा हुआ है। लेकिन जो हमारी पारंपरिक जो फसल है, जैसे गेहूं है, धनिया है, चना है, इसमें कहीं कहीं नुकसान भी हुआ है। जैसे सरसों में काफ़ी फूल आ गए थे। फूल इतने कोमल होते हैं कि अगर अपन पेड़ को हाथ से भी हिलाएं तो पत्ते या फूल गिर जाते हैं। तो उनके ऊपर दोस्तों ओले गिरे हैं, जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। हमारे गांव में तो नहीं गिरे हैं ईश्वर की कृपा से, thank God कि हमारे गांव में ओलावृष्टि नहीं हुई, तो यहाँ भी बहुत क्षति हो सकती थी फसलों को। लेकिन हमारे एरिए में कुछ स्थानों पर इतनी ज़्यादा ओलावृष्टि हुई कि फसल को लगभग पूरी तरह से बर्बाद कर दिया, तहस नहस कर दिया। तो दोस्तों किसानों के लिए तो फसल ही उसका जीवन यापन का मेन साधन होता है। अगर वो ही बर्बाद हो जाए तो उससे बहुत बड़ा लॉस होता है किसान का, क्योंकि इसके अलावा उसके पास कोई रिसोर्सेज नहीं होते हैं इनकम के। सिर्फ फसल ही एक ऐसा साधन है जिससे वो कमाता है और खाता है। आप देख सकते हो ये पीछे सरसों है और ये बीच से नाला निकला हुआ है। इस नाले में अभी भी पानी भरा हुआ है। इतनी तेज़ बारिश हुई थी कि बहुत ही ज़्यादा, और कहीं कहीं पर तो बिजली भी गिरी है। तो इससे बहुत बड़ा हाहाकार मच गया है किसानों में। और हाँ दोस्तों, जैसे ये आपको दिख रही होगी लहसुन की फसल, लहसुन तो ठीक है, लेकिन कुछ लोग अब प्याज लगा रहे थे खेतों में, लेकिन प्याज भी अब कैसे लगाएंगे क्योंकि खेतों में पानी भर गया है। जब तक खेत में बतर नहीं आएगी, मिट्टी सूखी नहीं होगी भुरभुरी, तब तक प्याज भी नहीं लगा सकते हैं। तो जो इनकम रिसोर्सेज की फसल है वो है प्याज, लहसुन। अगर प्याज भी नहीं लगा पाए तो बहुत बड़ा घाटा हो सकता है किसानों। तो दोस्तों देख सकते हो आप, दोपहर को 3 बजे और अभी भी धुंध छाई हुई, ऐसा लग रहा है जैसे बिल्कुल शाम हो गई है। पता ही नहीं चल रहा है दिन कब निकला है और कब दिन ढलता जा रहा है। तो इस मौसम की जो मार है वो किसानों पर ही पड़ती है। आप देख सकते हो दोस्तों, ये मेरे दोस्त का जो सामने दिख रहा है फार्म हाउस, वो भी ब्लॉगिंग करता है, वो भी अपने खेत के, अपने घर के वीडियो डालता है। अगर कुछ मौसम सही होता तो मैं आज उसके घर जाता मिलने, लेकिन बारिश की वजह से रास्ते भी गीले हो गए, मैं जा नहीं सकता, मेरी बाइक निकलेगी नहीं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो में, मैं आगे भी अपनी फसल दिखाऊंगा सामने से। Thank you. और हाँ दोस्तों, जो भी मेरे चैनल पे नए आए वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं अपने ब्लॉग में नए नए एक्सपेरिमेंट करूंगा। वो मैं तभी कर पाऊंगा जब मुझे मोटिवेशन मिलेगा आप लोगों का। Thank you. दोस्तों अब मैं निकल रहा हूँ घर की ओर। ये मेरी बाइक जिससे मैं घर जा रहा हूँ, और आगे आप टाइम लैप्स वीडियो देख सकते हो हमारे गांव का रोड साइड का व्यू, वो आपको मैं अभी दिखाता हूँ। सामने का ये जस्ट पीछे ये रोड मुहासा गई है, और ये इधर सामने हमारे गांव की ओर गया है रास्ता, जो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। बने रहिए।
ये दोस्तों हमारे गांव के रोड साइड की जो फसलें हैं आप देख सकते हो। ये हमारे गांव की रोड के साइड का व्यू, दोनों तरफ फसलें लगी हुई हैं, कुछ खेत खाली पड़े हुए हैं दोस्तों। आप देख सकते हो। बादल पूरी तरह से छाए हुए हैं, घनघोर घटाएं, ऐसा लग रहा है जैसे बारिश का मौसम आ गया हो। लोग अपने अपने घरों की ओर जाते हुए गांव से। ये हमारी नहर साइड का व्यू दोस्तों आप देख सकते हो। कुछ लोग मवेशी चरा रहे हैं अपनी खेतों पे, कुछ लोग घर जा रहे हैं। और ये हमारी बड़ी माता, इसको हम संगड़बड़ी वाली माता जी बोलते हैं। देख सकते हो दोस्तों आप, ये मवेशी बंधे हुए Jeevan Lal. Guys, you can see the Indians village life, Indians farming, farms, crops, road and side and front view, everything you can see. If you are for foreigners, so I am explain in English because you can't understand Hindi. Guys, I am just around my home, just near. There are lots of farms, little bit farms. This is my farm. ये दोस्तों हमारी बाड़ी जिसमें हम प्याज लगाएंगे, और ये है जस्ट बगल में ही जहाँ पर टमाटोस एंड पोटैटोस, आलू और टमाटर की खेती होती है।